में कल रात में रगेथे और यहां से अब हम लोग जा रहे हैं सेन फ्रांसिस्कों की तरफ जो के यहां से 4 घंटे की डॉप तो अभी मैं रिनों के अंदर हूँ बस रिनों को आम लोग पाई करके जा रहे हैं यहां पे हम लोगों ने ज़्यादा कुछ देखा नहीं फिर दु लोग आगे हैं सार कमेंटो और यह ना कुछ दो घंटे पहले है सैन फ्रांसिस्को से पता नहीं कितनी बार मैंने आप लोग को चिपोटले दिखा दिया होगा क्योंकि हम लोग रोज यही खाते हैं और फिर आप लोग बोलते हों कि जो भी सुवे से शाम तक खाते हो वो का हुए कैश में 599 का है और बिना कैश के यह है 6.09 का तो काफी एक्सपेंसिव है बट हमें भराना पड़ेगा क्योंकि बहुत देर से हम लोग चला रहे हैं तो यहां पर अभी कार्ड चला रहा था कार्ड चलनी रहा है क्या रहे कि अंदर जाके पेमेंट करो तो यह देख और मैं यही पढ़ रहा था कि यहां पर थोड़ा सा अच्छा माहूल सा नहीं लग रहा था मेरे को लिखा हुआ है यहां पर सैंट फ्रांक्सिस को के पासका है ना हुड है यहां पर पारकिंग मिल गई है यहाँ पर फ्री पारकिंग है यहाँ पर अभी जो मैं आप लोगों नजारा दिखाऊंगा न तो आप लोगों को दिल खुश हो जाएगा तो यह कुछ नजारा यहां से दिख रहा है यार मज़ा आ गया इस लोकेशन पर आके और यह देखो हमेशा बोलते हैं यह भाई पहले भी आये थे भाई पिछली बार आये थे तो भी ऐसी था तो देख लो यार पूरा आसमान साफ है और बादल सिर्फ यहीं पर ही रहते हैं और यहीं से ही जाते हैं गोल्डन गेट ब्रीच के यहां से और यह सैंट फ्रांसिस को के ब्रीच के नाम से भी काफी ज्यादा मशूर है तो ऐसे आ रहे हैं क्लाउड्स और यहां जा रहे हैं और देख लो चार तरफ के यहाई ही नी बादल ही नहीं नहीं है तो इसी वज़े से नजारा भी बहुत खुबशुरत लग रहा है कर जहां से अभी हम लोग देख रहे हैं यह है बैटरी स्पेंसर और यहाँ पर बिल्कुल फ्री है कोई एंट्री का चार्ज नहीं है तो फ्री में हम लोगोंने यहां पर पार्किंग लगाई हुई है और यहां से नजारा नो डाउट बहुत ही अच्छा है तो इन्होंने पहार निकलो थोड़ी व्यूपॉइंट वगएरा पर जाओ सिर्फ ड्राइब नहीं करनी होती है आज बड़ी बड़ी बाते इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पिछले कितने एक महीने से बाई को मैं गुमा रहा था तो यह मेरी तो चलो यहां से निकलते हैं हम लोग और वह जा रहा है जेट जा रहा है भी देखो अरे क्या मस्तवा जा रही है यहां पर तो पहले हम लोग वहां पे हम लोगों ने पार्किंग की वी थी वो स्पोर्ट नमबर वन था यह ब्रिज देखने के लिए अब हम लोग आगे दूसरे वाले पे और नो डाउट भाई दूसरे वाले से देखो यहां से बादल भी थोड़े से कम दिख रहे हैं मुझे लग है कि वहां से थोड़े हमें बादल जादा दिख रहे थे बड़ यहां से जो वीव है ना नो डाउट सूपर कूल यहां से आप यह नजारा देखो ब्रीज का यार कितनो एकदम किलियर दिख रहा है तो यहां पे हम लोग थोड़ी फोटो वोगरा की चाहेंगे और फिर हम निकलेंगे बैस टाइम है ना यहां पे आने के लिए बैस टाइम है आप दुपैर में दो बजे के बाद आना क्योंकि सूरज इस तरफ को हो जाता है और ब्रीज पे ना सूरज की रोशनी पड़ती है जो फोटो वगरा बहुत अच्छी आ रही है तो मैंने जो यहां फोट या फिर मेरी गाड़ी में प्रोब्लम होगी कुछ ना कुछ हो जाता था बड़ इस बार है ना सच बताऊं तो हमारे प्लैन में था नहीं यहां पे आना फिर भी हम लोग आगे एक चीज में आप लोग को बोलना चाहूंगा बहुत सारे लोग यह सोचते हैं कि यार हम का जो भी काम पूरा नहीं और तो मैं लिए प्लोग को चीज में होनों करते रहो और इसको थोड़ा थोड़ाया पार्किंग का इतना हीश वोक करते हैं, मुश्किल से 10 मिनट की वोक होगी यहां से, अभी यहां से हम लोग कर रहे थे, बढ़ यहां पर लिका हुआ है, सेफटी अलर्ट, स्मेश एंड ग्रैब, होट स्पॉट, तो यहां पर लोगों को पता है, जैसे अभी हम लोग यहां से जा रहे हैं ना, तो में 10 मिनट लगेंगे वहाँ पर जाने के तो यहाँ पर पुलिस वाले भी हैं वहाँ खड़े हैं बट यहाँ जगह जगह पर अलट लगाए हुए कि अगर आप अपनी गाड़ी छोड़ के गए न तो इस तरीके से आपकी गाड़ी का शीशा तोड़ देंगे और सारा समा अब यहां पर थोड़ा सा टेंशन वाला माहोल हो गया है कि छोड़के ना जाएं क्योंकि हमारे दो तीन लैप्टॉप पड़े वें उसमें फोन पड़े वें जो अभी लिया है तो क्या करें बाई कहा रहे हैं चोरी होएगा होएगा देख लेंगे तो अब आम लोग यहा हैंगे बिल्कुल बाई बदला लेना है तो मेरे को अभी धक्का देदो फिर बाद में चांस नहीं मिलेगा ठीक पुलिस वाले की गाड़ी भी घड़ी हुई है और यह देखलो यहीं पर ही कांच भी टूटा हुआ है यह सारा बढ़ा हुआ बिकरा हुआ यहां पे पुलिस सामने देख रहे हो ना वह है एक्चुल सिटी सेंट फ्रांसिसको और यहां पर एक जेल है यह जो देख रहे हो ना इसकी हम लोग अलग से वीडियो बनाने वाले हैं चैनल पे तो यह आप लोग को बाद में दिखाएंगे बढ़ उससे पहले यह देखो यार बाई बंदर म यह जिस तरीके से नी-योक में मैंने दिखाया था आज कल यहां पर अमेरीका में क्या उरक तो यह तो यह जाएंगे यहां पर इतने ताले लगा लगा के भिए यह जो फिंस है ना वही भारी होगी कि वही टूटके गिर गई किसी दिन आएंगे यह ग कोर्मेंट वाले के सा मोत्रमा को कहां खड़ी है बेकार में वहांसे गिर गई ना तो भाई नीचे जाएंगी वो लोग डरते नहीं है तो अब हम लोग क्या करेंगे यह जो ब्रीज है ना इस पर हम लोग ड्राइव करके जाएंगे जो के सेंट फ्रांसिसको सिटी की तरफ तो हम लोग यहां पर ए देखते हैं इस तरफ से तो शीशे टूटे वे नहीं दिख रहे हैं एक्चली हम लोगोंने काफी जादा रिस्क ले लिया था अगर सच बताऊं तो टूट जाते ना लैप्टॉप लूप्टूप सब कुछ चला जाता देखते हैं इस तरफ को इधर भी ठीक है फ्रंट भी बनाते हो अगर हम लोग नहीं बनाएंगे तो आप लोग इस तरीके की लोकेशन कैसे देखोगे आज से ना पहले ऐसा नहीं था यहां कैलिफोनिया में एक नया रूल आया है जिसके कारण इतनी ज्यादा यहां पर प्रॉब्लम हो रहे हैं मुझे पता है वह रूल जल्दी नहीं दिखाएंगे आप लोगो वहां पे हम लोग प्रोपर वहां की जो ट्रेंस वगरा ना पुराने टाइम की और जो बस वगरा है और सीटी में किस तरीके खाना वगरा मिलता है वो सब चीजे अम लोग इसमें इंक्लूड करने वाले हैं तो सबसे पहले हम लोग हैं हम लोग बादल इस तरफ से आप लोग को दिखेंगे के सामने तीक नहीं रहा कि मतलब हम लोग कहा जा रहे हैं ऐसा लग रहा है कि बादल के अंदर गुस रहे हैं पट वह वह पर भी एक जो गेट जो बोलते ना इसके प्रिज को वह वहां पर भी यह यह देखो बादल के अंदर गुजगे हैं और अब भी आप लोगो थोड़ी देर में दिखेगा यार कितना कूल दिख रहा है भाई कह रहे हैं उनको ठड़ लगने लग गई देख लो यार कितने बादल आगे हैं एकदम कुछ नहीं दिख रहा है में को तो ऐसा लग रहा है कि मैं मनाली के माउंटेन में चला गया हूँ वहाहीं पर ही मेरे को दिखते थे इतने सारे देख लो भाई ये गेट आगया है बिल्कुल बादल ने बिल्कुल इसको ढख लिया है क्या नजारा है यार आदा ब्रिस तो बिल्कुल साफ दिख रहा था तो वो है दूर से जो है सिटी का नजारा सामने और यहां से कुछ अंडर पाथ सा बनावा है जिसमें से हम लोग जा रहे हैं मैं को लग रहा है आगे से ना यह वहला नजारा आएगा नहीं जो अभी आप लोग को दीख रहा है वह देखा पर सेंट फ्रांसिसको में ना पार्किंग बहुत ही मुश्किल से मिलती है फिलाल हमें वहां पर पार्किंग मिल गई है और यहां पर है मीटर तो यहां पर क्या ह तो यहां पर फिर बसंती को छोड़के जा रहे हैं बिलकुल मन नहीं कर रहा है से छोड़के जाने पड़ेगा क्योंकि यहां पर हमें सिटी गुमनी है वोक करके हम लोग करते वह आगे हैं वैननेस और यह जो यहां की जो में स्ट्रीट बोलते हैं इसको हो सकता है मैं गलत मुश्किल से दो मिनट की वोक करनी है तो मैं जब वोक करते समय आप लोग को यहां का थोड़ा सा लाइव नजा रहा दिखा देता हूं कि किस तरीके से यहां पर लाइव चल रही है मैं इसी तरीके का टूर है ना नुई-योक सीडी में भी दिया था काफी लोगों को चलाते हैं मैं इतनी दीरे चलाता हूं कि लोग पीछे से मिर को बोल के जाते हैं अचा एक और चीज है यहां पर सैंट फ्रांसिस्कों में रोड देखोगे न तो सारे से स्टीप है यह देखो अभी नीचे की तरफ जा रहा है फिर ऊपर चड़ रहा है तो यह वाली है जो ह कर दो कि तो इस हम लोग ले रहे हैं पांच डोलर में तो यह बही हम लोग बिलकुल आगे बैड़ जाते हैं इसमें तो बही यह जो स्टार्ट होगी है यहां से और उपर की तरफ में जाएगी यह देखो गाड़ी वाला इहीं पर खड़ा हुआ है अजीब सा लग रहा है इसमें तो और बिलकुल ओपन है भाई यह देखो यहां से गिर गए तो कोई बैल्ट वगरा भी नहीं लगी भी बट में को लगता है ज्यादा तेज नहीं चलती होगी तो इससे क्या है इससे क्या है कि आप लोग को पुरा है न सिटी का नजारा आ जाएगा और इसको चलाने का बड़ा अलग सा सिस्टम है यह पुराने जमानी के जैसे चलती है यह देखोगे तो यह जैसे बाई साब खड़े हुए ना हैंडल पकड़के तो इसको आगे पीछे कर रहे हैं गेर चेंज कर है इसमें अभी हम लोग हैं सिर्फ दो ही पैसेंजर हैं और बाकी यह सब काम करने वाले हैं तो अभी देखो बीच में रुगी है और एक और आ रही है वहां से सामने से लोगों को न मैं पूरा टूर देता हूँ पहले हम लोग वहां पे बैटे वे थे बिलकुल आगे यह जाई साम यहां से चला रहे थे और यह कुछ अंदर का नजारा तो यहां पे इन्होंने हाथ से बख़ड़ने के लिए बनाया रहा है आप खड़े भी हो सकते हो यहां पे इसको ऐसे पकड़ गे मैंने देखा है यहां पर जातर लोग ना लटक के फोटो की चुआ रहे थे तो यहां पर अंदर बैठने का है और एक ना पीछे की तरफ भी सेम है अगर यहां पर देखोगे ना तो जब यह इस तरफ को चलती है तो यहां से ओपरेट होती है जब इस तरफ चल रही है तो यहां से इसका कोई भी टर्निंग पोइंट नहीं है सोरी आवाज थोड़ी जादा आ रही होगी क्योंकि बहुत जादा शोर हो रहा है इसके अंदर क्योंकि उपर की तरफ जा रही है बहुत जोर लग रहा है हो पूरा ना वुडन की बनी हुई है एकदम ब्यूडिफुल के जो है ना केबल कार वन हेंडर और फिफ्टी इयर्स ओल्ड है और एक सो पचास सालों से यह चल रही है तो पहले भी इना कुछ इसी तरीके की दिखती थी और आज भी इसी तरीके की है जो कि इन्होंने पूरा इन्होंने बनाय हुआ है अब इन्होंने खीच दिया ब्रेक अच्छा मेरे को नहीं पता था कि वो आगे से सिर्फ चला रहे है और यह पीछे से जो है मैडम ब्रेक खीच रही है इस ट्रेन को इन्होंने इसलिए ऐसे बनाय हुआ है क्योंकि यह लोग है आपको फील कराना किस तरीके से उपरेट होती थी कैसे चलती है तो मेरे को तो सूपर कूल लगा अब हम लोग चलते हैं यहां से जब नेक्स स्टेशन आएगा उतरेंगे अब मेरे को डर लग रहा है अगर यहां से देखोगे ना तो रोड़ी नी दिख रहा है पुरा एक्तम नीचे की तरफ जा रहा है ओ भाई उन्हें तो बहुत खतरना लग रहा है भाई अब भाई डर भी लग रहा है उन्हें दो गाड़ियां चल रही है यार पुरे इसके उपर किसी को डर नहीं लग रहा और वो देखो और भी अब स्टीब नीचे जाएगा भाई अगर मैं आप बसंती लेके आता ना तो हमें तो डर लगता है यहां पर ड्राइव करने में भाई देखो यह गाड़ी कितनी पास कड़ी भी है उस बंदे को डाटने लग रहे हैं कि उसने उस बंदे को डाट दिया इन्होंने वो इधर केवल कार में आ गया यह जो पांच डोलर है ना वसूल है देखो हर बंद है ना टेसला लेके घुम रहा है यह भी टेसला है वो भी टेसला है यह जो सामने रोड देख रहे हैं बिल्कुल उसके टॉप से यहां तक आए हैं अगर मैं सच बहूना अभी हम लोगों को उपर चड़ने में है ना एक गंटा लग जाएगा और एक गंटे से जादा लग जाएगा और अभी यह देख लो हमें पांच मिनट में ले आई यह कि जो राइड है यह नोवजे तक चलती है तो हम लोगों को नोवजे से पहले आना पड़ेगा नई तो फिर कोई और दूसरी हमें कोई बस अगरा पकड़नी पड़ेगी तो अभी हम लोग आगे हैं डाउन टाउन के एरिया में तो आज की हमारी जो दूसरी लोकेशन है न स्टारबक्स बंद हो गए हैं तो फिर फटा फटा भी कर लेते हैं डिनर नी तो भुके रहा जाएंगे फिर तो हम है ना चिक फिले देखते हैं पल न हम लोग सोच रहे हैं यह ना एक प्रिजन है और यह कालेंड पर बनी हुई है यहां चूबब काल फटाता थी टेज़स हैं यहां पर ने उरलांडी में उससे पहले उन्हें बार एक एरिया बनाए हुआ है जहां पे काफी सार क्हाने कशा और चोटी-मूटी गेम्स हैं तो वो बिल्कुल ही ऐसा लगता है अगर आप लोग यहां पर रहते हैं सेंट फ्रांसिस्कों में तो मुझे एक चीज बता ना यहां पर मदब जैसे स्टारबक्स हो गया मैक्डोनल्ड वगरा हो गया भाई छे वजे यहां कौन बंद करता है पूरे अमेरिका के अ 15 15 15 123456789 10 11 12 13 14 तो अभी आप लोगों ने देगा किस तरीके से अरो बंदा मैजिक कर रहा था तो हम लोग जो भी कार्ड सोच रहे थे ना वहीं कार्ड उसने निकाल दिया तो तीन-चार बार उसने किया हर बार वो बंदा सही हो रहा था जो सामने देख रहे हो ना यह है वो प्रिजन जिसमें हम लोग कल जाएंगे और इसका नजारा कराएंगे आपको फोन ले जाते हैं अच्छा भाई कह रहे हैं कि सीगोल ले ना फोन ले जाके बेच देते हैं और फिर यह मचली खरीते हैं कहां देखा भाई आपने करके देख लो मैं यहां पर क्यू रखोंगा फोन गिर गया मेरा पानी में आप दोगे सीगल लेके जाएंगे अच्छा इस पॉन के वैसे भी कोई पैसे नहीं दे रहा है अच्छा यहां से पकड़ेंगे सेन फ्रांसिसको की बस और आप लोगो तुछा बस का भी नजारा कराते हैं काफी लोग बोल रहे देगा है नियोक की भी बस में घुमा नहीं वहां पर अब नियोक जाओंगा नेक्स आइम में तो वहां की बस भी मैं आप लोग को दिखाता हूं यह कुछ अंदर से इस तरीके से दिखता है यहां पर इनका बार है हम लोगों ने यहां पर ओडर किया है चिकन पीजा तो यहां गया है हमारा पीजा तो पहले में को लग रहा था बहुत बड़ा साइज होएगा अब इतना है नीट अब हमारा डिनर कंप्लीट हो गया है और हम लोग अपनी गाड़ी की तरफ जा रहे हैं तो हमारा बिल आया था बाइस डोलर प्लस उस पर हम लोगों ने टिप देथी 20 परसेंट तो श्याद 25-26 डोलर के करीब हमारा बिल बना और एक फणी चीज थी कि यहां पर अमेरिका म सबको देते हैं करी मुझे पता है कि इंडियन लोग होते ना वह बरफ नहीं लेते हैं वह मिछ न्मल पानी लेते हैं वह हल ऑःत लोगोंने ना यहां से ले ली है अपनी बस की टिकेट और 3 डोलर की एक परसन की राइड है तो हमने दो ले ली है यहां से और डेली पास भी ले सकते हो बस का जो है पांच डोलर वही तो यह आगी है हमारी बस जिसमें हमें जाना है चलो कर दिली की वह वाली बस लग रही है रेड वाली जो यह एसी वाली बस होती है पुरा वहला फील आगा इसमें अभी हम लोग आगे हैं जहां से हम लोगोंने अपनी आज दिन की शुरुआत की थी एक एक एपल राइड लेने के लिए और मैं यह बोलूँगा कि मेरे को य सेंट फ्रांसिस्कों का और मैं आप लोगों से अपना शेयर गरना चाहता हूं नो डाउट यह सेटी मेरे को बहुत अच्छी लगी और यहां पर यहां पर एक चीज़ है ना जो शे बजी के करीब यार सारी चीज़े बंद हो गई वह थोड़ा सा अजीब लग रहा है मेरे को कलम लोग फिगर आउट करेंगे कि यहां पर चकर क्या चल रहा है तो चलो इस वीडियो में इतना था फिर मैं आप लोगों से मिलूंगा नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई